Welcome to NewsBaba YouTube channel. यहाँ हम बात करने वाले हैं CCS UNIVERSITY के बारे में। यहाँ तो CCS UNIVERSITY में ऑनलाइन प्रोविजनल सर्टिफिकेट और माइग्रेशन सर्टिफिकेट कैसे प्राप्त कर सकते हो, इस विषय में हम बात करने वाले हैं कि आपको मेन वेबसाइट से कैसे अप्लाई करना है, किस प्रकार से फीस को सबमिट करके अपना ऑनलाइन प्रोविजनल प्रमाण पत्र व माइग्रेशन प्राप्त करना है। यहाँ पर CCS UNIVERSITY ने ऑनलाइन सुविधा उपलब्ध की है कि आप घर बैठे ऑनलाइन प्रोविजनल प्रमाण पत्र व माइग्रेशन प्रमाण पत्र को प्राप्त कर सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, कैसे करना है, किस स्टेप में करना है, इसमें कंप्लीट मैं आपको बताने वाला हूं। प्लीज़ वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें, वीडियो को स्किप ना करें। उससे पहले आप लोगों से एक रिक्वेस्ट करूंगा कि अगर आप चैनल पर नए हो और पहली बार वीडियो पर विजिट किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर ले, साथ में घंटी वाले बटन को जरूर दबा ले। विश्वविद्यालय की वेबसाइट से ऑनलाइन प्रोविजनल प्रमाण पत्र व माइग्रेशन प्राप्त करने के लिए निम्नलिखित चरण प्रतिक्रिया का पालन किया जाना आवश्यक होगा। ऑनलाइन प्रोविजनल प्रमाण पत्र व माइग्रेशन प्राप्त करने के लिए विश्वविद्यालय की वेबसाइट के link H T T P dot slash slash C C S university dot A C dot in slash C C S U slash online certificate slash पर आवेदन करने हेतु ऑनलाइन पंजीकरण करना होगा। पंजीकरण के समय वांछित सूचना एवं अभिलेखों की स्कैन कॉपी आवेदन के साथ अपलोड करना अनिवार्य होगा। आवेदक को निर्धारित शुल्क ऑनलाइन जमा किए जाने के उपरांत उसके द्वारा दिए गए ईमेल पर उसे सूचना उपलब्ध करा दी जाएगी। प्रत्येक प्रमाण पत्र प्राप्त करने के लिए पृथक पृथक आवेदन करना होगा और निर्धारित शुल्क जमा करना होगा। आवेदन के साथ जमा धनराशि के भुगतान का प्रमाण पत्र यानी कि रसीद भी अपलोड करनी होगी। आवेदक द्वारा यदि सूचना सही पाई गई तो उसके द्वारा वांछित प्रोविजनल प्रमाण पत्र व माइग्रेशन तत्काल उसके द्वारा उपलब्ध कराए गए ईमेल पर प्रेषित कर दी जाएगी। संबंधित प्रक्रिया के संबंध में जानकारी मोबाइल संख्या चौहत्तर सत्तावन जीरो साठ दो सौ बयासी पर कार्यालय अवधि प्रातः दस बजे से साढ़े पाँच बजे तक में संपर्क स्थापित कर प्राप्त की जा सकती है। जी हाँ दोस्तों, आपको बताने वाला हूं अब ऑनलाइन कि आपको कैसे आवेदन करना है। सबसे पहले आपको क्या करना है, CCS UNIVERSITY की मेन वेबसाइट पर आपको आना है। ये CCS UNIVERSITY की मेन वेबसाइट है। यहाँ पर देख सकते हो उनतीस मई में आपको essential instruction for the application for the get online provisional certificate and migration, ये तो पीडीएफ है जो मैंने आपको दिखाई है। उसके बाद आपको नीचे जाना है। जैसे ही आप नीचे जाते हो तो आप देख सकते हो यहाँ पर इम्पोर्टेंट नोटिस में आप यहाँ पर पढ़ सकते हो। यहाँ पर दिया गया है एक link apply online provisional and migration certificate.
आपको इस पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करते हो तो यहाँ पर C C S U C C S university dot S C dot in slash C C S U dot वो स्लैश ऑनलाइन सर्टिफिकेट स्लैश ये जो उस पेपर में बताया गया है वो यहाँ पर आ चुका है। अब आप यहाँ पर देख सकते हो, यहाँ पर रजिस्ट्रेशन जो है एक फॉर्म यहाँ पर ओपन हो चुका है, जिसमें आपको यहाँ पर कंप्लीट जानकारी डाल लेनी है। सबसे पहले आपको यहाँ पर अपना कैंडिडेट का नाम डालना है, जो भी आपकी मार्कशीट में बिल्कुल करेक्ट वही आपको यहाँ पे डाल लेना है। उसके बाद आपको यहाँ पर फादर नेम डाल लेना है, उसके बाद आपको मदर नेम यहाँ पर एंटर कर लेना है। नीचे आपको एनरोलमेंट नंबर आपको यहाँ पर डालना है, विदाउट एम, एम करके आपका एनरोलमेंट नंबर होता है एम जीरो बहत्तर और आगे करके कुछ ऐसा होता है। इसको आपको एम को छोड़ देना और बाकी आपको जो न्यूमेरिकल संख्या आपको वो यहाँ पर एंटर कर लेनी है। उसके बाद नीचे आपको एक पर्सनल अपना मोबाइल नंबर यहाँ पर एंटर कर लेना है। जो भी आपका कोई भी नंबर यहाँ पे चालू हो वो आपको यहाँ पर एंटर कर लेना है। उसके बाद नीचे आपको यहाँ पर एक करेक्ट ईमेल आईडी आपको एंटर करनी है। ईमेल आईडी आपकी बिल्कुल सही होनी चाहिए और चालू एक्टिवेट होनी चाहिए, जिससे कि आपका प्रोविजनल और माइग्रेशन जो सर्टिफिकेट है वो आपकी ईमेल आईडी पर ही स्कैन कॉपी यहाँ पर भेजी जाएगी। उसके बाद आपको यहाँ पर स्टूडेंट इमेज आपको अपलोड करनी है, यानी कि अपना एक फोटोग्राफ यहाँ पर अपलोड करना है। उसके बाद एक आईडी कार्ड आपको यहाँ पर अपलोड करना होगा, जैसे कि आधार कार्ड या यूनिवर्सिटी का कोई भी आपका स्कूल का आई कार्ड हो वो आपको यहाँ पर अपलोड करना अनिवार्य है। उसके बाद सबसे मेन चीज़ है आपकी हाई स्कूल की मार्कशीट आपको यहाँ पर अपलोड करनी होगी। जी हाँ दोस्तों, हाई स्कूल की मार्कशीट और यूनिवर्सिटी की मार्कशीट में नाम, डेट ऑफ बर्थ और आपका फादर नेम यहाँ पर सेम होना चाहिए। उसके बाद आपको यहाँ पर अपलोड करने के बाद सबमिट कर देना है। जैसे ही आप सबमिट करते हो तो आपको एक नंबर मिल जाता है और उस नंबर मिलकर अपने पास रख लेना है। उसके बाद आप यहाँ पर अपने फॉर्म की स्टेटस को चेक कर सकते हो। लॉगिन फॉर्म पर आप यहाँ पर क्लिक करना है। लॉगिन फॉर्म पर क्लिक करके आप यहाँ पर देख सकते हो, एक यहाँ पर आपका एनरोलमेंट नंबर आपको डालना है और नीचे आपको पासवर्ड डालना है और सबमिट कर देना है। सबमिट जैसे ही करते हो तो आपकी यहाँ पर जो आपने फॉर्म सबमिट किया था उसकी डिटेल आपको यहाँ पर आ जाती है कि आपका यहाँ पर जो वेरिफिकेशन है वो सक्सेस हुआ है या भी प्रोसेसिंग में है, वो सारा कंप्लीट यहाँ पर दिखा देता है। जैसे ही प्रोसेसिंग आपका यहाँ पर वेरिफिकेशन सक्सेस हो जाता है तो आपकी ईमेल आईडी पर आपकी दोनों जो भी जिस चीज़ के लिए आप अप्लाई करना चाहते हैं उसके लिए यहाँ पर आपको स्कैन कॉपी आपको फॉरवर्ड कर दी जाती है। इसके बाद जैसे ही आपने वहाँ पे सबमिट किया था तो सबमिट करने के बाद यहाँ पर एक पेमेंट का ऑप्शन आएगा, आपको उस प्रमाण पत्र की पेमेंट को भी कर लेना है। जैसे ही आप पेमेंट को सबमिट करते हैं तो आपको उसकी स्कैन कॉपी भी अपलोड करनी होगी। स्कैन कॉपी अपलोड करने के बाद ही आपको फॉर्म यहाँ पर फाइनली सबमिट होता है और जैसे ही फॉर्म सबमिट हो जाता है तो आपको बहुत ही जल्द यहाँ पर वेरिफिकेशन होने के बाद आपको ऑनलाइन माइग्रेशन और यहाँ पर जो आपका प्रोविजनल सर्टिफिकेट है वो आपको मिल जाता है। I hope आपको यहाँ पर दी जानकारी अच्छी लगी है तो उसको लाइक करें। लाइक से हमें मोटिवेशन मिलता है और हम और अच्छी अच्छी जानकारी आपको प्रोवाइड करते हैं। तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर ले, साथ में घंटी वाले बटन को ज़रूर दबा ले और वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है, आप वहाँ से भी डायरेक्ट इस मेन वेबसाइट पर जा सकते हो। तो I hope आपको वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करें, साथ में इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। तो मिलेगा कोई लेटेस्ट अपडेट के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।